कृषि अध्यादेश को लेकर उठा बवाल अभी थमने का नाम नहीं ले रहा। अब शासन और प्रशासन के सामने पराली की समस्या एक बार आ खड़ी हुई है। धान की कटाई शुरू होते ही फसली अवशेष खासकर धान की पराली को जलाने का सिलसिला भी शुरू हो गया। किसान धान की पराली ना जलाएँ, इसके लिए प्रशासन की ओर से पूरे जिले में धारा 144 लागू करते हुए पराली जलाने पर प्रतिबंध लगा दिया है। आदेशों की अवहेलना करने वालों से प्रशासन सख्ती से निपटेगा और उनके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई भी की जाएगी। जिलाधीश की ओर से जारी किए गए आदेशों में कहा गया है कि पराली की धुआँ इंसानों के साथ-साथ हर जीव जंतु के लिए खतरनाक है, इससे प्रदूषण में इजाफा होता है, इसलिए इसे जलाना किसी भी लिहाज से उचित नहीं है। अगर कोई भी व्यक्ति इन आदेशों की अवहेलना कर अपने खेतों में पराली जलाता है तो उसके खिलाफ धारा 188 के साथ-साथ पॉल्यूशन एक्ट के तहत भी कार्रवाई की जाएगी। वहीं इस बार प्रशासन की ओर से एक और आदेश भी जारी किए गए हैं जिसमें कहा गया है कि इस पट्टेदार के खिलाफ नहीं बल्कि जमीन के मालिक के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। यानी जिस खेत में पराली जलाई गई है उस खेत को कोई ठेके पर लेकर काश्त कर रहा है तो काश्तकार की बजाय सीधे तौर पर जमीन के मालिक के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी।
जैसा कि आपको विदित है कि इन दिनों में धान की फसल अब पक गई है और इसके बाद पहले शिकायतें इस तरह की आती रही हैं कि किसान पराली को जो उसके अवशेष बच जाते हैं धान के, उसको वो जलाते हैं। तो अब की बार हमने लोगों को एजुकेट किया है और ग्राम स्तर पर कमेटियाँ बनाई हैं। वहाँ पर जाकर एग्रीकल्चर ऑफिसर्स ने, तहसीलदार्स ने, बीडीओज ने उन लोगों से डायरेक्ट बात की है और उनको सबको समझाया है कि इस तरह से न केवल पर्यावरण प्रदूषित होता है बल्कि वो जो भूमि की उर्वरकता शक्ति है उसका भी ह्रास होता है। तो इसलिए लोगों को खूब समझाया गया है, बताया गया है कि वो इस तरह से ना करें और फिर भी कोई इस तरह का कोई करेगा तो कानून फिर अपना रास्ता अख्तियार करेगा। उसके तहत उसमें एनवायरनमेंट एयर पोल्यूशन के तहत उसमें जो हमारे पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के अधिकारी हैं वो केस रजिस्टर कराएँगे, एफआईआर कराएँगे।